NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम कन्नन गोपीनाथन से बात करेंगे VVPAT और EVM को लेके जो एक बहस चल रही है कि इसको क्या इलेक्शन के वक्त जो प्रोसेस है उसके ज़रिए कुछ इस तरह से चीज़ें की जा सकती है जिससे जो काउंटिंग यूनिट है और VVPAT की स्लिप है जो अलग अलग हो सकती है। ये सवाल आपने रिसेंटली उठाए हैं कि आपके मुताबिक जब पहले VVPAT नहीं थी तो ये संभावना नहीं थी कि अलग अलग चीज़ें हो सकती है और उसका जो प्रोसेस था उसके ज़रिए इलेक्शन का एक प्रोटेक्शन था।
हाँ जी।
आपने ये कहा है कि जब VVPAT आ गया तब जो सिग्नल हम जब बटन दबाते हैं जो जाता है वो पहले VVPAT में जाता है, इसके बाद काउंटिंग में जाता है, काउंटिंग यूनिट में जाता है, और क्योंकि ये कैंडिडेट तय होने के बाद ही जाता है तो इसलिए एक संभावना है कि उस वक्त क्या प्रोग्रामिंग VVPAT की होगी उससे अलग अलग चीज़ें जा सकती है, एक प्रिंटिंग के लिए और एक काउंटिंग यूनिट को।
काउंटिंग
और एक क्या कह सकते हैं, होल सा हो गया है प्रोसेस के अंदर, क्योंकि पहले कैंडिडेट जो था वो काउंटिंग यूनिट में अनाउंस होने के बाद उससे कोई इस तरह से चेंज करना संभव नहीं था।
हम्म। नहीं था।
इस वक्त एक क्योंकि बाहर के लोग इसको प्रोग्राम कर रहे हैं, कैंडिडेट अनाउंस हो चुकी है, तो इसीलिए एक संभावना पैदा हो कि सही, यही आपका ये संदेह है इस वक्त।
अच्छा, आ, मैं इसको अगर थोड़ा एक्सप्लेन करने के लिए व्यूअर्स को भी, और इसको अगर मैं बी यू मान लूँ, बैलेट यूनिट, और अगर मैं आप ले लेके इसको मैं कंट्रोल यूनिट मानूँ, और अगर कुछ VVPAT के लिए अगर, अच्छा थैंक यू, तो ये VVPAT मान लीजिए इसको। अभी VVPAT नहीं था पहले प्रोसीजर में, हमारे इसमें नहीं है। तो पहले बैलेट यूनिट था और एक कंट्रोल यूनिट था। इसमें से जो बटन प्रेस करता था, और सबका संदेह यही था, हमने जो बटन प्रेस किया क्या वही कंट्रोल यूनिट में गया है कि नहीं, जिससे कि काउंटिंग होता है। जिसको मैंने बटन दबाया, कैंडिडेट वन का दबाया तो कैंडिडेट वन को ही इधर गया है कि नहीं, या तीन को दबाया तो चार को तो नहीं चला गया। तो ये हमारा संदेह था पहले जो बैलेट यूनिट और कंट्रोल यूनिट के बीच में। तो इसको क्लैरिफाई करने के लिए जो हमने इंट्रोड्यूस किया है, अब इसको VVPAT मानते हैं, इसको हमने बीच में एक VVPAT लेके आया। अब इससे अभी क्या होता है, ये बैलेट यूनिट से कंट्रोल यूनिट में क्या जा रहा है, सॉरी VVPAT में क्या जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे प्रिंट होता है तो वो वोटर को पता चल जाता है। मैंने एक को दबाया और एक का जो सिंबल है, कैंडिडेट वन नाम और उसका सिंबल प्रिंट होके इसमें से आता है, तो लगता है कि हाँ यहाँ से यहाँ तो सही गया है। पर VVPAT से कंट्रोल यूनिट में क्या गया वो सवाल अभी भी एज इट इज़ रहा है, क्योंकि वो वोटर को अभी भी पता नहीं है कि कंट्रोल यूनिट में गया क्या है। तो पहले जो सवाल था कि कंट्रोल यूनिट में गया क्या गया था, वो VVPAT इंट्रोड्यूस करने के बाद भी वो एज इट इज़ रह गया। अभी प्रोसेस में कुछ उसकी वो नहीं हुआ। अब पहले जो आप देखेंगे VVPAT के बिना ये एक इश्यू है। पहले जो आप देखेंगे बैलेट यूनिट और कंट्रोल यूनिट जब था तो कहीं पे भी आ, मशीन को ये नहीं पता होता था कि कैंडिडेट वन कांग्रेस है, कैंडिडेट टू बीजेपी है, कैंडिडेट थ्री इंडिपेंडेंट है। इसको आप एक पूरा मशीन मान लीजिए, पूरा बी बी यू सी यू का। तो इसके लिए बैलेट यूनिट के ऊपर हम एक पेपर चिपकाते थे बस। उसके अलावा आप काउंटिंग के टाइम भी देखेंगे तो कैंडिडेट वन इतना वोट, कैंडिडेट टू इतना वोट, इस तरीके से आते थे।
पार्टीज का कोई संबंध से नहीं था
कोई हाँ, कोई कैंडिडेट इन कौन है, इन
और वो अल्फाबेटिकली चलता था, तो इसीलिए
अल्फाबेटिकली भी नहीं, वो वन टू थ्री फोर इसमें इन सेवन ए में, हाँ
नहीं, मैं कह रहा हूँ कि क्योंकि वो बैलेट यूनिट में आपका अल्फाबेटिकल यूनिट पे बाद में जब आता था,
जो सेवन उस पे उस पे आने से पहले मैं एक बताना चाहता हूँ एज ए सिस्टम मॉडल।
हाँ,
ये सिस्टम को ये कैंडिडेट अग्नोस्टिक था क्योंकि इनको कुछ पता नहीं है कि कौन, सिर्फ नंबर है कैंडिडेट वन टू थ्री फोर।
सिर्फ नंबर से चलता।
पर अभी आप देखेंगे एज ए सिस्टम मैं इसको ले लूँ और VVPAT को मैं यहाँ पे रखूँ तो you as a system को जो है अभी VVPAT में पता है कि कैंडिडेट वन का सिंबल क्या है, नाम क्या है, कैंडिडेट टू का सिंबल क्या है, नाम क्या है, थ्री। तो ये मशीन अगर ओवरऑल देखेंगे अब इनको पता है कि वन पे बीजेपी है या टू पे बीजेपी है या थ्री पे कांग्रेस है या फोर्थ पे समाजवादी है, ये पूरी मशीन को पता है। मैं इसको भी डेंजर समझता हूँ कि मशीन को क्यों पता चलना चाहिए कि कैंडिडेट वन कौन है, टू कौन है, थ्री कौन है। अब ये दो सिस्टम लेवल की इश्यूज हैं। अभी दूसरा मैं आना चाहता हूँ, पहले हम लोगों के एक मेन डाउट होता था कंट्रोल यूनिट में, अगर मान लीजिए ECIL के जब वहाँ से आते हैं तो कोई हैक कर लिया रास्ते में या किसी ने कर लिया या फिर पहले जब बनाते वक्त कर लिया, कुछ हो गया, तो मैं as a district election officer या फिर रिटर्निंग ऑफिसर मैं कैसे इसको चेक कर सकता हूँ। मैं हमेशा दावे के साथ पहले लिखा भी हूँ काफ़ी इसके सपोर्ट में, तो मैं यही बोलता था क्योंकि कंट्रोल यूनिट को कभी पता नहीं रहता था कि तीन नंबर पे कौन आने वाला है, तो मान लो कोई हैकिंग भी कर ले कि
तो आप पहले आईएएस ऑफिसर होने के नाते पहले भी रिटर्निंग ऑफिसर रह चुके हैं चुनाव में,
मैं दो इलेक्शन रिटर्निंग ऑफिसर के तौर पर नहीं, पर यहाँ साउथ दिल्ली में जो दो हज़ार थर्टीन का और फोर्टीन इलेक्शन में as an IAS officer district में ही था, तो उसमें काफ़ी इलेक्शन इलेक्शन में था, इसलिए प्रोसेस क्लियर था उस टाइम पर।
डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन में भागीदारी किया।
उस टाइम VVPAT नहीं था हमारे, तो उस टाइम लोग जो सवाल उठाते थे मैं उनको बोलता था क्योंकि मान लीजिए किसी ने हैक करके ले आया मेरे पास डिस्ट्रिक्ट स्ट्रॉन्ग रूम में, तो उसको ये नहीं पता है कि तीन तीसरे कैंडिडेट या पहले कैंडिडेट को देना है, सेकंड कैंडिडेट को देना है, कोई उसको पता नहीं है, तो प्रोग्राम लिख के भी कोई फायदा नहीं है कहाँ जा रहा है नहीं जा रहा है। तो इसलिए और एक बार ये जो फॉर्म सेवन है, फॉर्म सेवन है जिसमें वो हम कैंडिडेट का सीक्वेंस पता चलता है, विदड्रॉल के बाद, स्क्रूटनी के बाद हम एक सीक्वेंस पता चल बता देते हैं कि पहला नंबर पे कौन आएगा, वो पहले नेशनल पार्टीज का, फिर स्टेट, फिर रजिस्टर्ड, इस तरीके से हम करते हैं।
नेशनल पार्टीज के भी जो होता है अल्फाबेटिकल का
उसके अंदर नेशनल पार्टीज के अंदर अगर मान लीजिए छः है, उसके अंदर कैंडिडेट का कौन सा कैंडिडेट पहले आता है, आ से चीज़ का शुरू हुआ, इस तरीके से करते थे।
अल्फाबेटिकल ऑर्डर,
तो कभी इनको पता नहीं रहता था कि पहले किसका आने वाला है, क्योंकि वो कैंडिडेट कौन है वो बाद में डिसाइड होता है,
नंबर और पार्टीज का कोई संबंध उसमें नहीं था।
को, को, कोई संबंध नहीं था। तो ये एक मेजर डिफरेंस होता था। और दूसरी बात ये होती थी कि एक बार ये आने के बाद हम वो कमीशनिंग में या स्ट्रॉन्ग रूम में कहीं भी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम लेके जाना अलाउ नहीं करते थे। तो इसके कारण क्या है, हमें पता है कि ये जानने के बाद तो कुछ नहीं डाल सकते, और इससे इससे पहले अगर किसी ने डाला भी हो तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसको पता नहीं है किसको डालना है, वो कोई यूजलेस एक्सरसाइज है अगर कर भी लेंगे तो। पर अभी हमने ये जो VVPAT लेके आया इधर, तो अगर VVPAT बीच में आया, एक तो कंट्रोल यूनिट में क्या जा रहा है इससे कोई सोल्यूशन नहीं आया, दूसरा पूरी सिस्टम को अभी पता चल गया है कि कैंडिडेट कौन सी कैंडिडेट कौन सी नंबर पे है। अब ये है कि कब इसको पता चलता है, जब हम सेवन ए या कैंडिडेट सीक्वेंस फाइनल करने के बाद हम जो ECIL के इंजीनियर्स है या बेल के इंजीनियर्स है, वो एक लैपटॉप या जिग करके एक छोटी सी डिवाइस होती है, वो डिवाइस लेके आते हैं लैपटॉप से जिग में, और जिग में से फिर VVPAT में ये कैंडिडेट सीक्वेंस जा आने के बाद, पब्लिश करने के बाद की बात कह रहा हूँ, और उसके बाद उन्होंने वो इस पर कनेक्ट करते हैं, फिजिकली एक तार के साथ इसको कनेक्ट करते हैं। वो कनेक्ट करने के बाद इसमें वो सिंबल्स अपलोड करते हैं कि पहला सीक्वेंस सीरियल नंबर वन, कैंडिडेट का नाम और उसका सिंबल, और सेकंड में कौन है, थर्ड में कौन है, फोर्थ में कौन है, फिफ्थ में कौन है, ये इस टाइम इनके इसमें डालते हैं। अब ये इससे दो इश्यू है। अब मान लीजिए इस टाइम, अब ओके ये इस, इस टाइम करते हैं, अब आते हैं सवाल पर, ये अगर करते हैं VVPAT क्या हैक हो सकता है? ये तो ठीक है इस टाइम करते हैं, पर क्या VVPAT में कुछ और प्रोग्राम लिख सकता है कि इसके अलावा, या फिर हम कंट्रोल यूनिट को जिसको बोलते हैं कि वन टाइम प्रोग्रामेबल रोम है, उस तरीके का डिवाइस है क्या ये? VVPAT में आप अगर देखोगे, आप सिंबल क्योंकि अपलोड कर सकता है, सिंबल मतलब पिक्चर्स तक अपलोड कर सकता है, इसका मतलब उसका एक प्रोग्रामेबल मेमोरी है, एक मेमोरी है, और आप देखेंगे उसका एक प्रिंटर है, और आप देखेंगे कि एक पेपर जो चिप निकल के आते हैं वो सात सेकंड्स के लिए, जितने भी सेकंड के लिए रहते हैं, उसके बाद वो गिरने के बाद वो कंट्रोल यूनिट में भेजते हैं। तो वहाँ पे क्या है, एक सेंसर है देखने के लिए, एक काउंटर है, और ये सारी चीज़ करने के लिए आपको एक माइक्रो प्रोसेसर है। तो एक प्रोसेसर हो गया, मेमोरी हो गया, ये प्रिंटर हो गया, सेंसर हो गया, ये सारे चीज़ मिले हुए एक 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 प्रोसेस, इफेक्टिवली एक छोटा कंप्यूटर बोल सकते हैं आप इसको। अब इसमें ये जरूर हैक हो सकता है, हंड्रेड परसेंट हैक हो सकता है। अब कब हैक हो सकते हैं? जब ये डिवाइस लेके आते हैं, जब इसको कनेक्ट करते हैं, तब मान लीजिए एक मैलवेयर में डाल देता हूँ। इसमें ECIL के इंजीनियर या बेल के इंजीनियर जानबूझ के डालने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए उनके लैपटॉप में एक मैलवेयर था, या मान लीजिए किसी ने उन्होंने इंटरनेट में सिंबल डाउनलोड करने के लिए कनेक्ट किया, तब कोई हैकर, कोई विदेशी हैकर ने उसमें डाल दिया और वो मैलवेयर इसमें आ गया। तो उस तरीके से इसके अंदर अगर चला गया तो क्या होगा, ये इस तरीके से करेंगे कि जब बैलेट यूनिट में प्रेस करूंगा तो वही पेपर प्रिंट होके आएगा।
और यहाँ से जो कंट्रोल यूनिट में जाएगा वो कुछ और जा सकता है,
तो संभावना है कि अलग अलग चीज़ें VVPAT पे प्रिंट हो और अलग जो है काउंट आपका कंट्रोल यूनिट पे, काउंटिंग यूनिट पे जाए।
इस कंट्रोल यूनिट में जाए। कंट्रोल बात यह है कि हमें पता नहीं होगा, वोटर को देखेगा तो बिल्कुल सही है, हमने जो प्रेस किया वही गिरा,
पर यहाँ पर कोई अगर डिस्क्रिपेंसी है तो वो पता नहीं चलेगा, वोटर को पता नहीं चलेगा, पता नहीं चलेगा।
वो वो पता नहीं, वोटर को उस टाइम पता नहीं चलेगा।
और आपका दूसरी बात जो ये है, क्योंकि हम एक्सटर्नल डिवाइस लगा रहे हैं, कैंडिडेट का जानने के बाद कि उसका स्थान क्या है बैलेट यूनिट में, नंबर क्या है, तो इसीलिए उसका प्रोग्राम को चेंज करना एक संभावना उसका होता है, क्योंकि आप कुछ प्रोग्रामेबल डिवाइस को आप एक कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर रहे हो, तो इसीलिए संभावना है कि सॉफ्टवेयर उसका बदल सकता है उस वक्त, और आप जो चाहते हैं कि काउंटिंग यूनिट पे कुछ अलग प्रिंट हो और काउंट और इसमें VVPAT पे कुछ अलग प्रिंट हो, तो ये संभावना पैदा होता है कि एक प्रोसीजर में एक होल पैदा हो गया है, क्योंकि आपने इसको एक रिपीट डिवाइस के तौर पे यूज़ किया और इसको आपने प्रोग्राम किया कैंडिडेट की स्थान जानने के बाद, जो पहले नहीं होता था।
कनेक्ट कर VVPAT, हाँ प्रिंट हो, हाँ जी, हाँ जी।
ये सम टोटल में ये है,
और एक सब टोटल, और एक चीज़ ये है, ये चीज़ ध्यान रखना है कि अभी वोट बैलेट यूनिट नहीं डल रहा, वोट जो कंट्रोल यूनिट में जो है VVPAT डाल रहा है।
VVPAT डाल रहा है,
तो आपका अभी बैलेट यूनिट भी इंपॉर्टेंट नहीं रहा, कंट्रोल यूनिट भी इंपॉर्टेंट नहीं रहा, आपकी VVPAT जो है बीच में मास्टर बन गया।
मास्टर बन गया एक तरफ से।
आप जनता को, मतलब जो वोटर है उनको क्या दिखाना है वो भी VVPAT डिसाइड करेगा, और कंट्रोल यूनिट में क्या जाना है वो भी VVPAT डिसाइड करेगा।
अच्छा, तुरंत इस बात पे आते हैं, ये सवाल आपने जब उठाया तो इलेक्शन कमीशन के इसके बारे में क्या कहना था?
नहीं, मैंने इसको उठाया था जो हमारा आरओ रिटर्निंग ऑफिसर्स की ट्रेनिंग होती है दिल्ली में, triple I D M, India International Institute for Democracy and Management, if I am not wrong. तो उधर ट्रेनिंग के दौरान, क्योंकि ये मेरे पहले VVPAT के इलेक्शन था, जब उन्होंने बताया कि मैंने उनसे पूछा सिंबल कब लोड होती है, उनको कैसे पता चल जाता है कि वन नंबर पे इनकी सिंबल प्रिंट होना है, तब ये बताया कि वो तो आपकी जो सेवन ए के बाद जब कमीशनिंग होती है तब हम इसमें करते हैं। तो मैंने पूछा कि कुछ कनेक्ट कैसे करते हैं इस पे VVPAT पे, तो उन्होंने बोला कि एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट करते हैं। क्योंकि मुझे ये याद था, मैंने बहुत ही वेहमेंटली इसको डिफेंड किया था कि क्योंकि किसी भी हालत में हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इस पर टच नहीं करते, इसलिए कोई संभावना नहीं है। जैसे उन्होंने बोला कि सेवन ए के बाद हम एक्सटर्नल डिवाइस इसको कनेक्ट करते हैं, तब मुझे समझ में आया कि मेरी पूरी डिफेंस जो है EVM की
इस वक्त कार्यकारी नहीं है।
नहीं रहे। और मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर मान लीजिए उस वक्त नहीं कर रहे हैं, वो EVM जो कनेक्ट करते टाइम नहीं कर रहे हैं, वो उसकी ज़रूरत भी नहीं है। इस सिस्टम को अभी ये पता है कि मेमोरी वन पे, मेमोरी का फर्स्ट कैंडिडेट वन पे सिंबल है, वन नाम है, ठीक है। अगर प्री लोडेड एक इसमें प्रोग्राम है, मान लीजिए कहीं और किसी जब कोई रिपेयर पे गया तब मान लीजिए इसमें प्रोग्राम है, तो इतना इंटेलिजेंट बस इतना ही लिखना है कि आप पार्स करिए मेमोरी वन पे कौन है, मेमोरी टू पे कौन है, मेमोरी थ्री पे कौन है। ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा कि वन पे कांग्रेस है या टू पे बीजेपी है, तीन पे समाजवादी है, फोर पे डीएमके है।
एक बार आपने इसको सॉफ्टवेयर डाल दिया, इस अगर आपका मैलवेयर जो कह रहे हैं या मक, इस मकसद से हैक करने के मकसद से आपने कुछ डाल दिया, तो ये तो स्वाभाविक है कि एक बार आपका पोजीशन मालूम है तो आप अलग अलग चीज़ प्रिंट कर सकते हो, ये तो कर ही सकते हो। और इलेक्शन को अगर चाहे तो बायस कर सकते हो। अगर process of uploading uploading the software उस पर अगर कोई संभावना हो जो इस वक्त हो सकता है,
check, हाँ। नहीं, मे, मेरा मे, मेरा ये कहना है कि हम अभी पहले जो उठाया उसमें हमने बोला कि मैलवेयर तब जा सकता है जब वो सिंबल यूनिट सिंबल लोड करते वक्त।
आप कह रहे हो पहले भी हो सकता है, क्योंकि हमें
मैं ये कह रहा हूँ पहले भी हो सकता है, क्योंकि एक हमारे डिफेंस थी कि मशीन को पता नहीं है कि कैंडिडेट वन कौन सा है, कैंडिडेट टू कौन सा है।
अभी अभी कह रहे हो जब भी सिंबल जा जाएगा उस वक्त तो हो सकता है,
उस वक्त आप सिर्फ पार्स कर लीजिए कि कैंडिडेट वन का नाम क्या है या सिंबल क्या है,
तो पहले भी आप इंटेलिजेंस इस पर डाल सकते
डाल सकते हैं। तो इसीलिए मैं कह रहा था कि ये सिस्टम अभी जो है, सिस्टम को पार्टी कौन है, कैंडिडेट कौन है, ये सब पता है,
जो पहले नहीं था।
जो पहले नहीं था, विच इज़ डेंजरस. तो दो संभावना है अभी। अभी इसके बाद हम उसके बाद आते हैं हमारे चेक्स क्या क्या थे इसको पकड़ने के लिए। तो रैंडमाइजेशन तो बिल्कुल काम नहीं आएगा, क्योंकि रैंडमाइज करके हमें कॉन्स्टिट्यूएंसी पता चल गया। अब कोई फर्क नहीं पड़ता है कि ये बूथ एक में जा रहे हैं, दो में जा रहे हैं, कैंडिडेट तो वही है,
सेवन ए के बाद अगर कुछ प्रोग्राम होता तो रैंडमाइजेशन यूजलेस है,
कोई उसके पहले भी होगा तो ऑटोमेटिकली इंटेलिजेंटली कर भी सकता है। तो रैंडमाइजेशन तो चला गया।
ठीक है,
उसके बाद हमारे पास दो प्रोसेस है, वो है एक मॉक पोल, जो उसी दिन फाइव परसेंट मॉक पोल हम करते हैं, और दूसरा है हम जिस दिन पोल के दिन, पोलिंग के दिन जो हम पचास वोट डाल के देखते हैं। जो फाइव परसेंट रैंडम हमने EVM उठा के हज़ार वोट डाल के उसकी वेरिफिकेशन करते हैं, वो एक तरीके से एक चेक है, अच्छी चेक है। पर उसमें दिक्कत क्या है, हम एक्चुअली ये नहीं देख रहा है कि पाँच परसेंट में अगर एक भी गलत निकला तो सारे के सारे लोट हम चेक करें, ऐसा नहीं कर रहे हैं। हम फाइव परसेंट में से मान लीजिए, मान लो सौ है, सौ में से पाँच को हमने उठाया रैंडम, उसमें से एक गलत निकला, तो हम क्या करते हैं, उसको अलग कर देते हैं।
उसको अलग कर दें,
तो हम सही वाला पांच ढूंढ रहा है, उसको आप चेकिंग नहीं बोल सकते। अगर पांच बायस भी नहीं बोल सकते।
बायस चेकिंग है एक हिसाब से।
अगर हंड्रेड में से एक आपको मिला पांच में, उसको आप ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करिए, पांच आपने उठाया, उसमें से अगर मान लीजिए एक आपको गलत मिला, इसका मतलब है कि ट्वेंटी आपके हंड्रेड में से गलत हो सकता है।
हो सकता
पर वो परसेंटेज ना निकाल के आप क्या करते हैं, आप एक और उठा के देखते हैं, वो चांस अगर आपको मिल गया सही है, तो it is just a searching for five percent of correct machines, it is not a check.
True,
पर अगर ये पता चल जाता है कि एक भी गलत हुआ है, तब पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट पे अगर हम चेक कर रहे हैं तब it would have been different. तो अभी ये चेक मुझे इससे पूरी भरोसा नहीं है। एक तो बात यह है कि अगर मुझे दो ही पीएस पे करना है तो ये पांच उठाने पे या एक ही पे करना है तो पांच उठाने से वो आएगा नहीं, बहुत कम चांस है कि उस लिस्ट में आए। अगर एक गलती से आ भी गया तो मैं उसको सिर्फ निकाल के अलग रख दूंगा, मैं दूसरा उसको ढूंढूंगा नहीं। तो searching for five percent correct machine is not a way to find whether there is any fault.
true,
Second, the sampling is way too low. five percent is no way to show that there are, you know, one or two EVMs which were done. Then, so that effectively does not give me a foolproof check. It does not even give me a very effective check. It gives me a rough idea whether there are anything. Then the mock poll check that is on the day of poll, that is completely irrelevant because the machine knows mock poll हर मतलब पहले 50 वोट हर EVM पे होना ही है कि मशीन को पता ही है।
day of the election, ये मॉक पोल हो रहा है,
तो पहला 50 वोट है, मान लो 100 वोट तक आप चलिए, आपने इसमें भी वही करेंगे, इसमें भी वही करेंगे, तो उसके बाद आप बदल दीजिए, उसको टैली कर लीजिए, सब खुश होंगे, साइन करके उसमें लिख देंगे और उसके बाद बोलेंगे बंद कर दो, सील कर दो, उसके बाद वोटिंग शुरू होगा, सौ तक ऐसे करो, उसके बाद आगे के जो
इसके बाद बदल सकते। तो तीनों जो चेक्स थे इस पे हमारा नाकाम रहेगा अगर ये VVPAT को इस तरह से प्री प्रोग्राम किया गया हो, ये तो इस तरह से हैक किया गया हो, सिंबल हैक कर गया हो,
सिंबल लोडिंग के टाइम पे किया गया हो। इसमें हमारा प्रोसेस चेक भी फेल हो रहा है और एक मेजर कंपोनेंट था EVM का प्रोटेक्शन का, वो था फिजिकल सिक्योरिटी, कि हम कोई एक्सेस नहीं देते हैं, वो भी खत्म हो गया।
वो भी ख़त्म हो
और ये अब तो प्रोसेस में हमें अभी किसी तरीके से मैं नहीं बोल सकता, मान लीजिए EVM के वोटिंग के दिन मैं भेजूंगा इसको, किसी तरीके से मैं नहीं बोल सकता हंड्रेड परसेंट मेरी हैक नहीं है। ये मैं बोल सकता हूँ कि हैक नहीं हो सकता है, ऐसा कोई संभावना नहीं है, ये मैं बोल सकता हूँ। अगर ऐसा आरओ मुझसे पूछेंगे हंड्रेड परसेंट आपको श्योर है कि इसमें से एक भी हैक नहीं है, तो मेरे पास उसकी जवाब नहीं है,
गया। गारंटी जो पहले प्रोसीजर की हम दे सकते थे, इस प्रोसीजर VVPAT VVPAT डालने के बाद हम नहीं दे सकते।
नहीं दे सकता है।
और इसके लिए अब जो चेक है तो है कि अब बैलेट यूनिट के जो पेपर कागज़ निकलेगा और काउंटिंग यूनिट दोनों को टैली करे, यही एक सिर्फ रास्ता बच गया, और कोई रास्ता हमारे पास इस वक्त है नहीं।
हाँ जी, पहले चीज़ मैं उससे भी सहमत नहीं हूँ, क्योंकि वो आप काउंटिंग के टाइम चेक कर रहे हैं, वोटिंग हो चुका है, तो वो एक चेक नहीं है इफेक्टिवली। वो उस हम इसको टैलिंग को एक लेके आया था, एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर टाइप।
तो आप देखिए कितने क्या टैली करे, टैली ना करे, काउंट सिर्फ बैलेट प्रिंटेड बैलेट को करे, जो भी करे, but ultimately hundred percent counting of the ballots, in this case paper जो स्लिप है वही सिर्फ एक चीज़ है जो वोटर को संतुष्ट कर सकता है कि मेरा वोट यही था,
हाँ जी, हाँ। हाँ, मैं वो इनपुट के टाइम पे वोटर VVPAT और बैलेट यूनिट के बीच में हर एक वोट का वेरीफाई कर रहा है। मैंने इसको प्रेस किया, वो यहाँ पे आ रहा है कि नहीं।
यही निकला।
तो काउंटिंग के टाइम पे भी अगर आप मैं इधर से इधर भेजा तो मुझे हर एक उस पर वेरीफाई करना चाहिए, इधर से जो गया है वो। अगर अभी हमारा प्रोसेस क्या है, हम रैंडमली एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में पाँच निकालेंगे, पाँच निकाल के उसमें से हम मैच करेंगे VVPAT और कंट्रोल यूनिट। अगर ये दोनों को हम मिसमैच आता है तो वापस यही बोलते हैं कि जो VVPAT में है उसको मानेंगे, जो कंट्रोल यूनिट में है उसको नहीं मानेंगे। पहले चीज़ मान लीजिए एक 200 का कॉन्स्टिट्यूएंसी है, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी, और इस तरीके का छः छः असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी का एक पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है, और मुझे दो ही EVM में ऐसे करना है। दो EVM मतलब 2000 या 3000 वोट मान लीजिए, 2500 वोट मान लीजिए, और छः उसको कर दीजिए तो 15000 हो गया, 15,000 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में। वो दो 200 में से पाँच में आए, इसकी संभावना ही ऑलमोस्ट 50% है, आने के चांसेस बहुत कम है। उसके बाद अगर आ भी जाए तो भी आप ये देख रहे हैं कि अगर एक गलत निकला तो आप VVPAT को हटा दीजिए। पहले ये ठीक था, पहले क्योंकि आपको प्रोसेस बिल्कुल 100% था कि किसी तरीके से हैक नहीं हो सकता। तब आप ये करते हैं कि हम हमने क्या सही किया है कि नहीं, वो एक रैंडम निकाल के आप चेक कर रहे हैं। अभी आपके पास सिर्फ एक ही चेक बचा है जिससे आप वेरीफाई कर सकते हैं कि आपका एक भी EVM हैक नहीं है, एक भी, एक ही चेक है, वो है कि आप इसको काउंट करके टैली करें, और कोई चेक नहीं बचा है आपके पास। तो तब ये फाइव पर कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो नॉट सफिशिएंट एंड it, और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग भी नहीं है।
मतलब नहीं बनता।
हंड्रेड परसेंट करेंगे तब जाके हम बोल सकते हैं कि हाँ ठीक है, तब इसके बीच में और इसके बीच में सही हो सकता है।
तो आपका कहना है कि हंड्रेड परसेंट गारंटी हमारी चुनाव की होनी चाहिए कि वोट जो हमने दिया है वही काउंट हो रहा है।
बिल्कुल।
इसीलिए VVPAT इंट्रोड्यूस करने के बाद अब बैलेट को हमारा वो कागज़ जो हम देख रहे हैं उसी को मानना चाहिए, उसी के काउंट होनी चाहिए। ये आपका
मैं ये नहीं कहूँगा कि इसी को मानना चाहिए, क्योंकि इस इसको टैली करना चाहिए।
नहीं, और क्या कहेंगे तब?
मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि we कंट्रोल यूनिट और VVPAT के बीच में जो है, अगर टैली नहीं होता है तब आपको प्रोसेस देखना चाहिए कि या फिर क्यों बाकी इसमें हैकिंग हुआ है नहीं हुआ है, उसमें जाना चाहिए।
टैली करने का मतलब क्या है? नहीं नहीं, टैली का मतलब क्या कह रहे हैं? हाँ, नहीं नहीं, वो तो वो तो अलग बात है, ठीक है ना।
हाँ जी,
हमने चुनाव कर लिया, हमारा स्लिप आ गया, दोनों को हमने टैली करके एक मिसमैच पाया है तो मैच पाया, दो ही संभावना है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
अगर मिसमैच पाया तो दो संभावना है, चुनाव को रद्द कर दीजिए। अब कितने पे रद्द करेंगे एक सवाल है। या तो आप कहें कि वोटर स्लिप जो है हमारा जो बैलेट निकल रहा है प्रिंट होके उसी को हम मानेंगे, दो ही संभावना है। तो कौन सी चीज़ आप कह रहे हैं ये मैं पूछ रहा हूँ।
अ, अगर मिसमैच हो रहा है एक में भी, तो इसका मतलब आपको शक पैदा कर रहे हैं इस बात पे।
नहीं नहीं वो ठीक है, मान लिया मैंने, शक पैदा कर रहा है, करना क्या चाहिए इस वक्त?
उस शक पैदा कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से तो वापस रिपोल करना चाहिए।
एक भी EVM का एक भी स्लिप अगर मैच ना करे तो रिपोल, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि इलेक्ट्रॉनिक्स 100% कभी होता नहीं है, ठीक है ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
99.99 भी हो गया तो एक दो तो आपको गलत निकलेगा ही, तो उस पर भी आपको एक प्रोबेबिलिटी देनी पड़ेगी।
बिल्कुल बिल्कुल,
जैसे इंसान जब काउंट करता है कागज़, उस पर भी कुछ गलतियाँ होती, ठीक है ना।
गलतियां निकल सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसके 100% नहीं है कि वो काउंट गलत था, ये काउंट गलत था, तो एक सिग्निफिकेंट डिविएशन होगा तो ज़रूर इस पर शक पैदा होता है। पर इस पर हमें ये भी मानना चाहिए कि अगर 400 मशीन मान लीजिए एक कॉन्स्टिट्यूंसी में है, हज़ार मशीन है Polling Booth पार्लियामेंट की जो होती है, हज़ार बारह सौ बूथ हो सकते हैं, ढाई सौ हो सकते हैं, जो भी सौ हो सकते हैं, जो भी मान लीजिए, उस पर एक दो मशीन तो ख़राब निकल ही सकती है। तो we can not decide कि पूरा इलेक्शन को रद्द करना चाहिए क्योंकि एक मशीन हमारा ख़राब था, तो उस पर यह कह सकते हैं उस बूथ पे फिर का पोल हो, वो इस तरह से कह सकते हैं, पर पूरा इलेक्शन तो उससे रद्द नहीं हो सकता।
हाँ हाँ, वही वही।
पर उसको एक बात थोड़ा सा ताक में ताक में रखिए, बेसिक जो प्रिंसिपल एस्टैब्लिश करना चाहते हैं ये है कि इस वक्त VVPAT की ये जो एक होल पैदा हुआ है इलेक्शन प्रोसेस में, इसको देखते हुए कि हमारे बैलेट जो है उसको वहाँ की जो स्लिप निकली उसी को मानना चाहिए और उसी का काउंट होना चाहिए। ये आपका बेसिक सबमिशन है।
सबमिशन ये भी हंड्रेड परसेंट नहीं है, क्योंकि मुझे VVPAT पे ही शक है।
ये पर आपने तो कहा कि लोग देख रहे हैं इसीलिए उसका गारंटी एक लग रहा है, है ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल,
तो इलेक्शन का आपका वेरिफिकेशन अभी इतना ही हुआ है, वोटर देख रहा है क्या स्लिप है, ठीक है ना।
यस। पर जो स्लिप निकलता है वो मशीन जो है वो हैकेबल है।
तो इसीलिए आप कह रहे हैं कि
अगर मैं अगर मैं इसको इस तरीके से मानूं कि इस लेवल तक हैकेबल है कि इस टाइम के बाद मैं कुछ करूं मशीन में, तो क्योंकि मैं
तो देखिए उसका उसका protection is the physical one, जो आपने पहले कहा कि स्लैप स्लिप हुआ, उसके जो ही प्रिंट हुआ, इसके बाद हमने साइन किया और उसका नंबर कितना है वो हमें मालूम है, क्योंकि हमारे कितने लोग वोट डालने आए थे हमें मालूम है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो इलेक्टोरल ऑफिसर और जो हमारे दूसरे पार्टियों की जो हम प्रतिनिधि होंगे उनका एक काम है चेक करना।
तो आप आप ये कह रहे हैं कि हम कंट्रोल यूनिट की ज़रूरत ही नहीं है।
मैं तो ये कह रहा हूँ कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं ये मेरा सबमिशन कुछ और हो सकती है, मैं सिर्फ आपका पोजीशन जानने के लिए पूछ रहा हूँ।
हाँ। नहीं, मेरा मेरा अभी का जो सिस्टम है, अभी जो एग्जिस्टिंग सिस्टम में मैं तभी सेटिस्फाइड होगा अगर मुझे one by one, one is to one, one is to one करे।
नहीं ठीक है, मान लिया आप, आपका जो है कि इसको टेक्निकली क्या करना चाहिए इस पे सवाल करके टेक्निकल कमेटी बैठे राय दे जिसके आधार पे हम और आप उसको हम और आप उसको अध्ययन करें करके कहे कि हाँ हमें सही लगता है, ऑपोजिशन पार्टीज की इस पर सहमति हो, तभी जाके इस इलेक्शन प्रोसेस को इस तरह से करने का एक सैंक्टिटी होगी, नहीं तो उसकी मान्यता नहीं होगी आम जनता के पास।
इसको कैसे, हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
खास तौर से जो पार्टीज हारेंगे उनके इस इन चीज़ पे श्रद्धा नहीं होगी अगर इस प्रोसेस में हैकेबिलिटी दिखाई पड़े।
हम्म।
जो आपका जो कहना बिल्कुल सही है, क्योंकि हम एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट कर रहे हैं, हम एक इंटेलिजेंस इस, इस VVPAT के अंदर है और उसको सिंबल अगर वो रिकग्नाइज करता है तो पहले भी उसके अंदर सॉफ्टवेयर हो सकती है कि किसी खास सिंबल के प्रति उसमें बैलेट जब प्रिंट हो वो प्रिंट करे, पर काउंटिंग यूनिट पे अलग भेजे, संभावना हो सकती है।
हाँ जी। बिल्कुल। बिल्कुल। इसी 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 बात, सॉरी,
तो इसी इसीलिए ये एक होल है सिस्टम के अंदर, इसको कैसे ठीक करें, एक तो ये सवाल है।
हम्म। बिल्कुल।
और तब तक हमारा आस्था सिर्फ जो है हम वोट जो देखे हैं उस बैलेट स्लिप के प्रति हो सकता है, पर काउंटिंग यूनिट के प्रति नहीं हो सकता है।
हम्म।
इस दो विश, दो आपकी जो बातें हैं उससे दो, इन दो चीज़ों पे मैं निष्कर्ष पे मैं पहुंचना चाहता था।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही है। इसमें एक और मेरा कंसर्न ये है, ये चीज़ करने के लिए इलेक्शन में मशीनरी में एक भी ऑफिशियल की या वर्कर की कोल्यूजन की ज़रूरत भी नहीं है। अगर पहले अगर कुछ बोलते थे तो हम बोलते थे या फिर कोई इंजीनियर ने किया होगा या फिर इलेक्शन के दौरान जो लोग कह रहे हैं उस उनकी प्रेजेंस में किए होंगे। ये पूरी प्रोसीजर में एक्चुअली मुझे इसमें हैक करना है। मान लीजिए कोई फॉरेन कंट्री है जो एक मशीन मेरे को हैक करना चाहते हैं, वो लैपटॉप पे एक हैक्ड लैपटॉप है, किसी ने हैक कर दिया, उसमें एक
जिस वक्त पे आपने एक बाहरी लैपटॉप लगाया तो प्रोसेस के अंदर अंदर एक होल पैदा हो गया, ये तो मैं मान के मान के चल रहा हूँ।
हो गया। नहीं, इसमें मैं पहले जो था ना कि नहीं ECL का या फिर बेल के इंजीनियर या फिर उनकी किसी ने किया है, वो सब एक्चुअली नहीं है। अभी किसी के कोल्यूजन की ज़रूरत नहीं है। कोई कंप्लीटली हमारी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है इलेक्शन। वो process we have now made, उसको हमने किसी बाहर के फोर्सेस को भी इन्फ्लुएंस करने के तरीके से हमने इसको खोल दिया डायरेक्ट डायरेक्टली।
हैकेबल आपका जो मुख्य चीज़ है कि चुनाव में एक कॉन्स्पिरेसी की सिर्फ सवाल नहीं है कि रूलिंग पार्टी ने किया, फलाने ने किया है, पर एक प्रोसेस के अंदर एक हैकेबिलिटी पैदा हो गया है।
हाँ जी। Yes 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 बिल्कुल।
इसको कैसे रोका जाए, इसके बारे में ओपन डिस्कशन होनी चाहिए कि इलेक्शन कमीशन को इसको इस वक्त जो एक डिफेंसिव मुद्रा दिखाई पड़ रही है कि वो डिफेंड करे जा रहे हैं पर चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, इसके जगह पर एक ओपन डिस्कशन करके इस हैक इस, इस होल्स को कैसे बंद किया जा सकता है, ये हमारा उद्देश्य है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हमारा उद्देश्य कहना नहीं है इस चुनाव में बीजेपी इस तरह से हैक करके जीती, ये कहना नहीं है।
कहीं भी नहीं है,
ये बेसिक चीज़ है कि एक इलेक्शन की जो पहले इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की जो डिफेंस हम देते थे वो डिफेंस इस वक्त कार्यकारी नहीं है, एक बात।
हम्म। नहीं है, बिल्कुल।
दूसरी बात, VVPAT इस तरह से लगाने के वजह से वहाँ एक होल पैदा हो गया है और जिसके ज़रिए जो चीज़ हमें ज़्यादा सुरक्षित बना सकती थी इस वक्त उस हमको ज़्यादा असुरक्षित बना रही है चुनाव में।
हम्म। हाँ जी, बिल्कुल।
तो ये दो चीज़ है। और तीसरी चीज़ है, इसको चेक करने के लिए क्या क्या पदक्षेप होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होने चाहिए और इसकी टेक्निकल विषय में हर तरह से स्टडी करके एक ऐसे प्रोसीजर में पहुंचना चाहिए जहां पर इन चीज़ों के खिलाफ हमारी प्रोटेक्शन हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये तीन चीज़ आज की तारीख में कहना, यही हमारे तीन चीज़।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पूरी तरीके से सहमत हूँ, यही तीन चीज़ें हैं।
Thank you Kannan for being with us.
Thank you so much, thank you.
हमारे साथ होने के लिए धन्यवाद। आज NewsClick में इतना ही, देखते रहिएगा NewsClick.